नमस्ता, केसीन टिवी चैनल में आपका स्वागत है, मैं हूँ एम जेन खान, आए डालते हैं आज की ताजा खबर पर एक नज़र बहुजन समाज ने देश भर में बेटियों के साथ बलातकार, हत्या और लाठी चाल को लेकर आज बस्ता कोला अंबेटकर चोग के पास बिरोध परदर्शन किया और दिल्ली के गवर्नर का फूंका पुतला, साथ ही दिल्ली और मुंगेर में मासुम बच्चियों के साथ बलातकार और हत्या की घटना के लिए केंद्र सरकार को जिम्मेवार ठराया धनबाद में छात्राओं पर लाठी चार्ज करने वाले HDM वा अन्य अधिकारियों के निलंबन की मांग की गई दिल्ली में LG यानि गवर्नर साथन में बढ़ते अपराद को लेकर LG से इस्तिफे की मांग की गई कहा गिया की चुने गए मुख मंतरी के रहते दिल्ली में गवर्नर सासन केंद्र सासीत राज काईम है और वहां आपराधी घटनाएं काफी बढ़िर रही हैं बेटियां सुरक्षीत नहीं है आप देख रहे हैं इस वीडियो में दिल्ली के LG यानि गवर्नर का फूंका जा रहा है पुतला बहुजन समाज काफी आक्रोसित नजर आ रहे हैं आईए सुनते हैं इस मौके पर बहुजन समाज के आरके परसाद और प्रेम बच्चन ने केसियन टीवी चैनल से क्या कहा आप बने रहें केसियन टीवी चैनल के साथ हम बने रहेंगे आपके साथ हम हर वाख खबर लेकर आते हैं आपके समक्ज जो होता है जिरूरी और एक्सक्लूसिव जी हाँ आप देख रहे हैं हमारे रिपोटर समीम साह की रिपोट केसियन टीवी चैनल पर आप समाचार और वियापन देने के लिए संपर्क करें हमारा नमबर है 877-893-6666 पर आप बर्स की रखी के साथ बलतकार करके उसे मडर किया गया एब नाखुन तक खीच लिया गया जिनका हम घोर घोर निंदा निंदा करते हैं और हम मांग करते हैं सरकार से एक यहां भाइस जवाब दे इसका दिल्ली के और यहां मंगर जिला के प्रसासक एक शावसे देमांड करते हैं कि वहां के अव्योक्तों को थारी को और और शजादी आया था इसके विरोध में वो प्रदर्शन की थी इसे पर लाठी चार्ज किया गिया यह संवेदानी खिलाप है पहले उनको पहले उनको पर आंसु गैसे पानी का छिड़काओं करना चाहिए उसके पर लाठी का सिस्टम है यह लाठी चार्ज एक्दम अन्याय पुन है जो भ बस्ता गुलाम बेटकर चौक पर इस बात का विरोध करने के लिए कठा हुए है कि भारत के अंदर में परती 6 घंटा के अंदर में एक बहुजन बेटी के साथ बलतकार होकी घटना घटती है और निरंतर जब से भारत की भारती जिनता पार्टी के सरकार दिल्ली में आई है तब से मानो ये बलतकार उनका एक common minimum प्रोगाम है ये रुकने का नाम नहीं ले रहा और सबसे दुख की बात है आप राधी को सजा देने में भी कहीं कहीं हम पिछड़ रहे हमारी सरकार पिछड़ रही है हम इस पा घोर निंदा करते हुए पूरे देश भर के अंदर में ब सबस्ता को लाम बेटकर चौक पर एक एटेंडम इना किसी योजना का हम लोगों यहां पर दर्शन करने का काम किया है और हम यह मांग करते हैं आपके चैनल के माध्यम से कि भारत का गिरी मंतरी जो यह नारा लगाते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ हम यह पूछना च आप बेटी बचाना नहीं चाहते हैं बलकि बेटी मिटाने में आप बरोशा करते हैं आप बेटी को समाप्त करने पर बरोशा करते हैं जिसका नतीजा है कि 8-8 साल की 9-9 साल की बच्चियों के साथ जिसे कौखा गगा नहीं आता है जिसको संसारिक दुनिया का कोई दर्शन नहीं हुआ है वैसे पच्छियों का साथ बलतकार और मंदीरों में बलतकार इससे बड़ा सरमनाक इससे बड़ा दुख का पात पुरे तुनिया गंदर नहीं हो सकता है हम लोगों ने यहाँ पर चूकि हमको दुख के साथ करना पड़ता कि दिल्ली की सरकार जो किंद्र सासिद राज थी लेकिन भारत की सरकार ने उसे एलजी सासन राज बनाने का काम किया है और हमारे चुने वए मुकमत्री से वी उसका कोई सरोकार नहीं है चन सरोकार से उनको दूर रखा जाता है, हम इसलिए गवर्नर का पुतला जला हैं और उस घटना का पूरा जीमेदार गवर्नर को मानते हैं, इसलिए गवर्नर को एक सेकंड विपत पर बने रने का अधिकार नहीं है, इस मंच के माध्यम से मांग करते हैं आपके माध्यम से कि आज के लिए बस इतना ही, हम फिर मिलेंगे नई और ताया खबर लेकर केसिन टीवी चैनल की पूरी टीम को दीजे इजाजत, नमस्कार झाल